हेलो और विलकम दोस्तों दोस्तों आज के वीडियो में एक और नए फार्म के साथ आए हैं दोस्तों यह जो फार्म आई है J.S.S.C.G.L. बिल वीडियो के साथ बने रही है हम आपको सारे डिटेल से बताएंगे कि अगर आप इस फ़ार्म को भरना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को end तक दखिए तो दोस्तो इस्टार्ट करने से पहले हमारी आपसे रिक्वेस्ट आपने अभी तक यूटूब चैनल को सब्स्राइब नहीं किये हैं तो नीचे लाल कलर का बटन दिया गया है सब्सक्राइब का उसे सब्सक्राइब कर लिजिए और जो बगल में एक बेल आइकान आएगा उसे प्रेस कर दीजिएगा क्योंकि उसे अपर नोटिफिकेशन मिलेगी ने ने फार्मों की तो दोस्तो चलिए हैं स्टार्ट करते हैं बीना समय कवाए तो दोस्तो आप यहां से देख सकते हैं JSSC CGR Recommend Online Farm 2019 सौट इनफर्मेशन यहां से पढ़ सकते हैं दोस्तो और यहां पर देख सकते हैं जो जहारकंड SSC डिटेल्स आप वेकेंसी यानी 1140 पोस्ट पर वेकेंसी आई है जिसमें से आसिस्टेंट वीवर आफिसर के लिए 362 पोस्ट है बलाग सप्लाई आफिसर के लिए 223 पोस्ट है बलाग वेलफेर आफिसर के लिए 149 पोस्ट है माँक्सिम्स for UR male 35 वर्च तक होना चाहिए maximum age for鼻 diffusion F female 38 वर्च तक होना चाहिए maximum age for SCF candidate 40 वर्च तक होना चाहिए अगर इस age of qualification यानि आप eligible हैं तो आप इस firm को apply कर सकते हैं educational qualification देखिए क्या माँगा है तो देखिए graduate या post graduate candidate apply कर सकते हैं इस firm को और यहाँ पर देखिए far more details regarding the educational qualification interested candidate are requested to check the advertisement दोस्तों link यहाँ पर सब दिया गया है इस website पर application fees की बात किया जाए दोस्तों यहाँ पर देखिए general OBC candidate के लिए 1000 रुपिया फीस रखा गया है वहीं SCHT candidate के लिए 250 रुपिया फीस रखा गया है selection process क्या है तो देखिए सबसे पहले आपकी primary exam होगी फिर main exam होगी तो आप इसमें सबसे जोते हैं तो इस बाती के लिए आप eligible है आपको इसमें पता देखिए exam pattern क्या है तो देखिए preliminary exam pattern के लिए यहाँ पर देख सकते हैं part subject और question तो दोस्तों देखिए पार्ट A में general study आएगी जो 30 question होगा B में general science होगा जो कि 20 question आएगा C में देख सकते है general math होगा जिसमें 20 question आएगा D part में देख सकते हैं जिसमें कि mental ability होगी वह भी 20 question आएगा इसमें से और यहाँ पर D part देख सकते हैं general knowledge related to जharkand जharkand से related journal knowledge आएगी जो कि इसमें से 30 question पुछा जाएगा आप यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों timing देख सकते हैं 120 मिनट यह नि 2 घंटा का समय मिल रहा है 150 question है और हर question पर 3-3 mark मिलेंगे साही करने पर अगर आपकी एक गलती होती है question तो इसमें से negative marking भी है जो कि एक mark काट लिया जाएगे हर गलत answer पर means exam pattern देख सकते हैं there are three different paper each of two hour duration तो दखिये तीन different papers होंगे दो घंटे के उपरांत साजी और यहाँ पर देख सकते हैं paper subject question यानि इसमें third paper होंगे जिसमें से first paper में language test होगी 120 question आएगा उसमें से second paper में local language test होगी जो की 100 question होगा third में general knowledge होगी जो की 150 question होगा दोस्तो आप देख सकते हैं for detailed information about the syllabus and exam pattern click on the syllabus link given there in the table below दो दोस्तो लिंक दिया गया है इस website पर आईए विजिट कीजिए और इसे read कजिए अगर interested है और आपके पास यह सब qualification है तो आप इसे apply कर सकते हैं how to apply इस फार्म को आप कैसे apply कर सकते हैं तो देखिए दोस्तो candidate can apply online through the official website या directly through the link which will be made available here in this page दोस्तो लिंक description box में है आप direct apply align की link पर जाकर इसे apply कर सकते हैं तो सबसे पहले दोस्तो हम यह कहेंगे कि आप सबसे पहले notification को read कीजिए तो ही आप इसे apply कीजिए जो कि इसमें सारे details बता रहे हैं दोस्तो और यहां पर देखिए candidate need to open the jsc official website आप official website पर जा सकते हैं दोस्तो after the click on the recommend link अप्रेश्ट कर सकते हैं इस farm को online application farm है दोस्तो और यहां पर देखिए फिर आपको application fees प्रे करना पड़ेगा फिर आप अपने application fees को submit करके print ले सकते हैं important date दे सकते हैं यहां पर application start हो रही है 31-10-2019 को यानि अक्टूबर में 31 तारी को start हो जाएगी यह farm भरना और यहां पर last date application submission का है 28-11-2019 तक आप इसे farm को apply कर सकते हैं टायर फर्स्ट exam date आप यहां से दे सकते हैं अभी sub notified later है और यहां पर important link की बात किया जाए तो दूस्तों आप यहां से दे सकते हैं apply online का link अभी available सुन है और यहां पर देखिए salivus and exam pattern आप यहां से जे SSC CGL salivus and exam pattern 2019 पर आकर इसे salivus को जान सकते हैं और official website का link यहां पर सब दिया गया है तो दोस्तों इस website का link आपको मिल जाएकर discussion box में आप आईए read कीजिए और apply करना चाहते हैं तो इसे apply कर सकते हैं तो दोस्तों चलिए मिलते क कोने वीडियों साथ इने फार्मक साथ तब तक के लिए बाई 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 अबनाइटे टेक केर